हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले हैं कि pf से संबंधित बहुत बड़ी जानकारी, इसकी जरूरत आपको भी कभी ना कभी पड़ सकती है। जो आपका pf account होता है उसके अंदर अगर आपका father name गलत है या आपका जो father name था वह आपका सही है, लेकिन pf के अंदर जो कंपनी ने डाला था उस समय उसको मेंशन किया था तो उस समय उन्होंने गलती कर दी, मतलब कि आपके पिताजी के नाम में किसी ना प्रकार की कोई ना कोई गलती कर चुका है, तो आपको उसको कैसे सही करना है वह मैं आपको इस video में बताऊंगा, बारीकी से सब कुछ समझाऊंगा डिटेल के साथ। इसमें जो आपका आधार कार्ड होता है उसके अंदर नाम तो सही था, लेकिन जब pf कंपनी ने उसको डाला था तो उसमें आपका पैन कार्ड हो या आधार कार्ड से उसने डाला था तो वह गलत डाल दिया, लेकिन आपका father name उसके अंदर सही था। तो आपको यह कैसे सही करना है ताकि आप भी अपना pf विड्रॉल कर सको और आप भी अपना pf निकाल सको, pf का जो आपका पैसा है उसको निकाल सको। क्योंकि जब भी आप pf का फॉर्म भरते हो तो वह आपका कैंसिल हो जाता है। तो यह फॉर्म भरने के बाद क्यों कैंसिल हो रहा है, इसका यही कारण है कि आपका जो पिताजी का नाम है वह सही नहीं है आपके pf account में। तो उसको कैसे सही करोगे, तो चलिए video के अंत तक आप पूरा बने रहिए, video स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला video सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
सबसे पहले आपको यूएएन और पासवर्ड की मदद से कैप्चा डालकर लॉगिन हो जाना है। जो EPFO की साइट होती है उस पर लॉगिन हो जाना है।
जब आप लॉगिन हो जाओगे उसके बाद आपको किसी कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा, तो आपको यहाँ से क्रॉस का निशान से इसको बैनर को हटा देना है। जब इसको हटा दोगे आप फिर आप इसको प्रॉपर देख पाओगे। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो आपके यूएएन अकाउंट के साथ आपका father name होता है वह आपको यहाँ पर कहीं पे नज़र नहीं आएगा। आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ पर आपको वह नज़र नहीं आएगा, जबकि यहाँ पर वह pf की सभी डिटेल आपको नज़र आएगी, जैसे यूएन नंबर हुआ, नेम हुआ, डेट ऑफ बर्थ हुआ, जेंडर हुआ, Aadhaar, PAN, bank account, mobile number, सब कुछ आपको यहाँ पर नजर आएगा। लेकिन जो father name होता है वह नज़र नहीं आता है। तो आपका father name है गलत, क्योंकि उसका मेंशन करा हुआ है वह गलत मेंशन हो चुका है कोई कारण से, या जो कंपनी ने उसको मेंशन किया था तो उनसे कोई गलती हो गई थी जिससे वह गलत मेंशन हो गया। लेकिन वह जब हम pf का फॉर्म भरते हैं तो वह कैंसिल हो जाता है और उसमें लिखा आता है कि आपका father name गलत है, मतलब कि not match, आपका फादर नाम मैच नहीं कर रहा है। तो उसको आपको कैसे चेक करना है कि आपका फादर नाम गलत है या आपका जो फादर का नाम है वह गलत मेंशन है, तो आपको मैं चेक करना उसको बता रहा हूँ, और उसको आपको कैसे ठीक करना है यह भी मैं आपको बताऊंगा। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा इस जगह पर, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। मैं आपको इसको जूम करके दिखाता हूँ ताकि आप इसको प्रॉपर समझ सको। यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, मैं दिखाता हूँ व्यू का ऑप्शन। इस व्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप व्यू के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ नजर आएगा प्रोफाइल का ऑप्शन। तो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर प्रोफाइल का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं इस पर भी क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। मैंने इस पर क्लिक कर दिया है।
अब मैं आपको दिखाने की यहाँ से कोशिश करता हूँ, जो यहाँ पर नाम दिया गया है, जो यूएएन अकाउंट के अंदर जो नाम है आपका स्वयं का, वह आपको यहाँ पर नजर आएगा और मोबाइल नंबर आपको नजर आएंगे। और आपको जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे चलोगे, थोड़ा सा इस जगह पर, तो आपको यहाँ पर नजर आएगा। मैं कोशिश करता हूँ आपको यहाँ पर दिखाने की। यहाँ पर आप देखोगे, थोड़ा नीचे जाके स्क्रॉल कर लेना आप, आपको यहाँ नजर आएगा आपका फादर नेम। तो आपको समझ में आ रहा होगा आपका फादर नेम यहाँ पर नजर आएगा। या तो आपका फादर नेम हो सकता है वह, या आपका हस्बैंड नेम हो सकता है, क्योंकि जेंट्स और मेल एंड फीमेल का यह होता है, आपको समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर जो फादर नेम है आप देख सकते हो, यहाँ पर जो फादर नेम है वह गलत मेंशन है, तो आप यहाँ से उसको चेक कर सकते हो। तो उसको आपको नोट कर लेना है कि उसमें क्या लिखा हुआ है। मैं इसको आपको जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ ताकि आप इसको प्रॉपर और तरीके से देख सको। यह वही ऑप्शन है, मैंने इसको थोड़ा जूम किया है, आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है फादर्स हस्बैंड नेम, मतलब कि मेल फीमेल के हिसाब से यह होता है। तो फादर नेम आप देख सकते हो यहाँ पर जो दिया हुआ है वह आपको यहाँ पर नजर आएगा। तो उसको आप चेक कर सकते हो कि वह गलत है या सही है, क्योंकि इसी कारण से ही आपका जो जो आपको pf का फॉर्म भर रहे हो विड्रॉल का, वह इस प्रकार से कैंसिल हो रहा है, तो आपका सेटल्ड नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ से उसको आप चेक कर सकते हो। अब आपको मैं बता देता हूं इसको कैसे आपको सही करना है। EPFO अब तक कोई भी ऐसी सुविधा नहीं दे रहा है जिससे आप अपने ऑनलाइन तरीके से जो आपका फादर नेम है उसको सही कर सको। आपको मैं बता रहा हूं आपका जो फादर नेम है वह कैसे सही होगा, उसको आपको ऑफलाइन सही करना है। वह कैसे करना है उसके डॉक्यूमेंट कुछ लगते हैं, उनको मैं आपको बता देता हूं। उसके अनुसार आप इसको भर के और आप EPFO जो आपका नज़दीकी कार्यालय होता है वहां पर आप जमा करके इसको कर सकते हो। तो मैं आप, आपको बता देता हूं वह कैसे आपको करना है। यह एक मैं फॉर्म आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, इसको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म कहते हैं, जिसके अंदर आप correction कर सकते हैं आपके फादर नेम के अंदर। तो आपको यह दिख रहा होगा इमेज में, आपको इसको जूम करके भी दिखा देता हूं। यह आपका जो नज़दीकी EPFO ऑफिस होता है उसके नाम से आपको भरना है, उसको दे, मतलब कि आप डीआर रिक्वेस्ट कर सकते हो सर से, जो भी आपका लगता है ऑफिस में, उसमें आपको जो correction करना है, आपका जो रॉन्ग है वह ऑप्शन होता है और एक करेक्ट का ऑप्शन होता है। जो आपका करेक्ट डिटेल है आपको उसमें लिखना है और जो आपका रॉन्ग है वह रॉन्ग ऑप्शन में लिखना है। इसके अंदर जो नाम होता है आपका जो पर्टिकुलर होता है उसमें father name, husband name, PF, EPS account number, date of birth, date of joining, date of आपका जो लिविंग है वह सब कुछ होता है। उसका नीचे का भी मैं आपको प्रारूप दिखा देता हूं। और आपका जो कंपनी है उससे आपको मोहर सील उसका लगवा के आपका सिग्नेचर करके आपका मोहर कंपनी का लगे उसका सिग्नेचर होने के बाद में आपको नज़दीकी जो pf ऑफिस होता है उसमें आपको जमा करना होता है। इसमें जो डॉक्यूमेंट लगेगा वह डॉक्यूमेंट भी मैं आपको बता देता हूँ।
आपके जो डॉक्यूमेंट है उसके अंदर आपका name, father names and husband name, मतलब कि मेल फीमेल के अनुसार जो होता है फादर्स नेम उसको आप लगा सकते हो या हस्बैंड नेम उसको लगा सकते हो। PF ईपीएस अकाउंट आपका होना चाहिए, नंबर आपका जो आपका मोबाइल नंबर वह होना चाहिए, जो आपका PF account नंबर होता है वह होना चाहिए, और आपका जो जेंडर है, आप मेल हो फीमेल हो वह का उसका लिखा होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वह भी पूरा होना चाहिए, और आपका डेट ऑफ ज्वाइनिंग होना चाहिए, डेट ऑफ लिविंग है तो वह भी होना चाहिए, अगर लिविंग हो चुका है तो आप डाल सकते हो। आधार नंबर आपका होना चाहिए, पैन कार्ड नंबर जो आपका होना चाहिए, और उनका एक एक फोटोकॉपी आपको लगाना है आधार पैन का। और आपका जो ये PF का जो आपका वो होता है पासवर्ड और यूएनएस से खुलता है जो प्रारूप, उसका भी आपको एक फोटो लगाना है, उसके स्कैन से द्वारा आपको निकाल के उसको अटैच करके आपको जो नज़दीकी कार्यालय PF का उसमें आपको जमा करना है। इस जॉइन डिक्लेरेशन फॉर्म के साथ आपको लगा देना है, अटैच कर देना है, और आपको इसमें जो मैं बता चुका हूं कंपनी का मोहर वोहर लगवा के आपको इसको जमा कर देना है। उसके बाद में आप भी अपना PF विड्रॉल फॉर्म भर सकते हो और आप भी अपना PF का पैसा निकाल सकते हो। आपको फिर यह कभी भी दिक्कत मेंशन नहीं होगा। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।